दोस्तों, लोग इसे सैन एंड्रस का miracle भी कहते हैं। ये एक सच्ची घटना पे आधारित मूवी जिसमें आपकी सोच से ज़्यादा इन लोगों ने जीवन जीने के लिए प्रयास किए, लेकिन कुछ हार जाते हैं और कुछ जीत जाते हैं। करीबन सत्तर दिनों तक ये स्ट्रगल चलता है और इसमें क्या क्या होता है, चलिए जानते हैं। ये बात है 1973 की, जब एक रग्बी टीम अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ चिली में एक मैच खेलने के लिए जा रहे थे, एक चार्टर प्लेन से। तभी उनका प्लेन ख़राब मौसम की वजह से बादलों में फंस जाता है और अपने रूट से वो कहीं और चला जाता है। पायलट को जब पता चलता है कि वो अपने रूट से भटक गया है तो उसके सामने एक पहाड़ होता है। पायलट ने अपने प्लेन की पूरी पावर से प्लेन को ऊपर की ओर ले जाने लगता है, लेकिन पहाड़ के नज़दीक आते ही ऊपर जाते जाते जहाज़ का पीछे का हिस्सा पहाड़ से टकरा जाता है और पीछे से छह लोग प्लेन से बाहर निकल जाते हैं। इसके बाद राइट विंग टूटता है और उसके बाद लेफ़्ट विंग, और ये प्लेन जाके एक सुनसान से बर्फ़ के पहाड़ के ऊपर जाके लैंड करता है। बचे हुए लोग जब प्लेन से बाहर आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये सब एक आइस के माउंटेन के ऊपर हैं। प्लेन में और भी लोग मर चुके हैं। सब लोगों ने मिलके मरे हुए लोगों को बाहर निकाला और प्लेन के पायलट को देखते हैं जाके, जहाँ पे पायलट मर चुका था और को पायलट की भी हालत ठीक नहीं थी। इन्हें लग रहा था कि कोई ना कोई इन्हें बचाने के लिए ज़रूर आएगा, लेकिन उसमें कितना टाइम लगेगा ये पता नहीं, क्योंकि इनकी लोकेशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। बचे हुए लोगों को कोल्ड से बचने की बहुत ज़रूरत है। यहाँ इनकी टीम के कैप्टन ने सबको सलाह दी कि सीट के कवर निकाले और उनसे ब्लैंकेट बना के अपने आप को सर्दी से बचा ले। यहाँ पे जिन लोगों को भी चोट लगी थी उन सब की हेल्प की जाती है और उनकी मरहम पट्टी की जाती है। यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल है कि बाहर से मदद आने तक इन लोगों को जीना है और जीने के लिए ठंड से किसी तरह से भी बचना है। इन्हें अब केवल भगवान का ही सहारा है, क्योंकि इनके पास खाने पीने की चीज़ें भी काफ़ी कम है। इन सब लोगों ने चेक किया तो इनके पास बहुत ही थोड़ा खाना है जो इन्हें शेयर करके थोड़ा थोड़ा दवा के रूप में लेना है, जिससे ये जिंदा रह सकें। और जैसे ही रात बढ़ती जाती है, बाहर की ठंडी हवा इन लोगों को जमा दे रही थी। तभी टीम के कैप्टन ने अपने दोस्तों की मदद से वहाँ रखा हुआ जितना भी लगेज था उस जगह लगा दिया जहाँ से हवा आ रही थी। किसी तरह से इन्होंने रात नहीं गुजार ली थी। रात में इंजर्ड लोगों को ज़्यादा डर था क्योंकि उन्हें ज़्यादा केयर की ज़रूरत है और उनकी हालत नाजुक है। सबने एक दूसरे की मदद की और इंजर्ड लोगों को अपने बीच में रख के उन्हें गर्म रखने की कोशिश की, लेकिन सुबह होते होते उसमें से भी दो लोग मर चुके थे। उन्हें भी प्लेन से बाहर निकाल दिया जाता है। सब जानते हैं कि ये समय दुख मनाने का नहीं है, बल्कि एक दूसरे से मिल के एक दूसरे को स्ट्रांग रखने का है, इसलिए किसी ने भी शोक नहीं मनाया। सारे लोग धूप में बैठे हुए थे। तभी इन सबको एक हेलीकॉप्टर नजर आता है और सारे लोग खुशी से उछल रहे थे। उन्हें लग रहा था कि रेस्क्यू टीम ने उन्हें देख लिया है और अब वो जल्द ही यहाँ से निकल जाएँगे। इसी खुशी के मौके पर कि अब वो निकलने वाले हैं, जो खाने का सामान था कुछ लोगों ने ज़्यादा क्वांटिटी में ख़त्म कर दिया। लेकिन थोड़ा टाइम बीत जाने के बाद जब उस टीम के कैप्टन ने उस सामान के बॉक्स को चेक किया, उसे पता चलता है कि वो सामान खत्म हो चुका था। तब कैप्टन ने सबके ऊपर गुस्सा किया, कहता कि हमें लोग बचाने तो आएँगे, लेकिन वो कब आएँगे हमें पता नहीं, तब तक तो हमें जीवित रहना है, तो हमें ये सामान को सेव करके रखना था। एक बार चारों तरफ सन्नाटा हो चुका। उसमें से एक पैसेंजर बोलता है कि अगर उस प्लेन ने हमें देख लिया है और वो हमें बचाने आने वाला है तो वो हमारे survival के लिए कुछ सामान तो ड्रॉप कर सकता था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं किया गया है। दोस्तों, इसका मतलब था कि उस प्लेन ने किसी को भी देखा नहीं है। टीम के कैप्टन ने एक बार फिर से सारे लगेज चेक किया, तभी उन्हें एक रेडियो मिल जाता है। रेडियो जैसे तैसे चालू करते हैं और बाहर की दुनिया की खबर ले रहे होते हैं कि रेस्क्यू मिशन में अभी क्या अपडेट है। ये लोग केवल बाहर की न्यूज़ सुन सकते थे क्योंकि इनके पास रेडियो है। और एक दिन यहाँ पे ये पता चलता है कि रेस्क्यू मिशन को स्टॉप कर दिया गया है और बाहर के लोगों ने मान लिया है कि सारे पैसेंजर अब मर चुके होंगे, क्योंकि इतनी सर्दी में इतने दिनों तक बचे रहने का कोई सवाल नहीं उठता है। यहाँ पे सात दिन बीत चुके हैं। इंजर्ड पैसेंजर में से एक पैराडो नाम का स्टूडेंट भी है जो कि एक्सीडेंट में कोमा में पहुँच चुका था, लेकिन उसकी हालत में सुधार होता है और वो कोमा से बाहर आ गया। वो अपने शरीर से काफी मजबूत है। जागने के बाद उसने अपनी सिस्टर के बारे में पता किया जो कि मर चुकी थी। वो सैड तो था लेकिन अंदर से कमजोर नहीं हुआ। वो समझ चुका था कि उसे क्या करना है। रेडियो पे सुनी हुई बात को कैप्टन अपने दोस्तों को बताने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। तभी यहाँ पे परेडो आता है और सबको बुलाता है, कहता है कि हमारे पास एक गुड न्यूज़ है। वो गुड न्यूज़ है कि बाहर के लोगों ने हमें बचाने की कोशिश बंद कर दी है। वो सोच रहे हैं कि हम मर गए हैं, लेकिन हम जिंदा हैं। वो चाहते हैं कि हम अपने आप को खुद बचाएं, इसलिए हमें वो करना होगा जो आज तक किसी ने नहीं किया। सबके चेहरे पे एक ही सवाल था कि ऐसा क्या करना है। तभी वो बताता है उसे और सारे लोगों को जिंदा रहने के लिए जानवर बनना पड़ेगा। उसका इशारा था कि जितने लोग मर चुके हैं उनके मांस को खा के वो अब जिंदा रह सकते हैं। लेकिन इस बात के लिए कोई भी राजी नहीं था। लेकिन टाइम बीतता जा रहा था, किसी के पास कुछ खाने को नहीं था। सबने ना चाहते हुए भी अपने आप को जिंदा रहने के लिए और अपनी फैमिली से मिलने के लिए उन बॉडियों से सॉरी बोल के उनसे अपना पेट भरना स्टार्ट कर दिया। दोस्तों, ये तो अभी शुरुआत है, अभी बहुत कुछ होना बाकी है। इनकी टीम में एक रॉय नाम का इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग का स्टूडेंट भी है, जिसे ये पता चला कि अगर उसे प्लेन की थोड़ी बड़ी बैटरी मिल जाए तो वो टू वे कम्युनिकेशन को स्टार्ट कर सकता है और बाहर की दुनिया में अपनी लोकेशन भेज सकता है रेस्क्यू करने के लिए। इन सब पैसेंजर ने एक टीम बनाई जिसमें जर्बिनो, रफेल और मार्टिनो शामिल हुए। इन सबने प्लेन के पीछे के हिस्से को ढूँढने का फैसला किया, क्योंकि पीछे के हिस्से में प्लेन की बैटरी थी। अगर वो बैटरी मिल जाए तो रॉय की मदद से ये लोग अपना लोकेशन बाहर दे सकते हैं, जिससे वो आसानी से बच सकते हैं। इन तीनों ने गेस करके पहाड़ों पे चलना चालू किया और काफी टाइम के बाद इन्हें प्लेन का टेल का हिस्सा मिल भी गया। दोस्तों, ये तीनों लोग बिना किसी जीपीएस, बिना किसी रस्सी और बहुत ही कम खाने के साथ पहाड़ों पे चढ़ रहे थे। शायद इन्हें बचाने के लिए गॉड भी इनकी हेल्प कर रहा था और इन्हें करेज दे रहा था। प्लेन के टेल में जब ये लोग बैटरी देखते हैं तो उन्हें समझ में नहीं आता कि इतनी भारी बैटरी को वापस कैसे लेके जाया जाए। ये लोग वापस उस प्लेन के पास आने का फैसला करते हैं। जब इन तीनों को वापस आते हुए बाकी के पैसेंजर ने देखा तो सब बहुत खुश थे। शायद उन्हें विश्वास था कि उन्हें बैटरी मिल गई और वो कम्युनिकेशन कर सकते हैं, लेकिन इनकी खुशी जल्दी ख़त्म हो जाती है क्योंकि वो बताते हैं कि बैटरी यहाँ पे नहीं ला पाएंगे। अब उनका प्लान है कि रॉय को उस टेल के पास ले जाया जाएगा और वहाँ पे ही कम्युनिकेशन स्टार्ट किया जाएगा। यहाँ पे रात हो चुकी थी, इन लोगों ने फैसला किया कि ये सुबह निकलेंगे, लेकिन ये रात एक तूफान लेके आने वाला था दोस्तों। हाँ, एक एवालॉन्च आता है और प्लेन के अंदर सारे सोते हुए लोगों के ऊपर बर्फ ही बर्फ आ जाती है। सबने एक दूसरे की हेल्प की और पड़ी हुई बर्फ को जल्दी जल्दी निक-, निकाला। इस घटना में दो लोगों की और डेथ हो गई। सब लोगों ने किसी तरह प्लेन का थोड़ा सा हिस्सा बर्फ से हटाया जिससे वहां पे ऑक्सीजन आती रहे, लेकिन अभी भी बाहर जाना मुश्किल था क्योंकि बाहर का मौसम बहुत खराब था। जैसे ही मौसम थोड़ा सा अच्छा हुआ, ये लोगों ने प्लेन को बर्फ से अपने हाथों से और प्लेन के टूटे हुए हिस्सों से बर्फ को सारा निकाल के वहां पे रहने लायक फिर से बनाया और ये फैसला किया कि एक दो दिन में जब मौसम और ठीक होगा तो ये लोग रॉय को लेके फिर से उस प्लेन के टेल के पास में जाएंगे। देखते ही देखते यहाँ पे कुछ और लोग भी मरते जा रहे थे। पता नहीं किसको बचना है किसको मरना है, लेकिन सब अभी भी मिलके कोशिश कर रहे हैं। इसी बीच इन सब ने एक ब्लैंकेट बनाया है जो सर्च टीम के लिए है, जिससे उनकी सेफ्टी हो सके, क्योंकि उनके बचे रहने का मतलब है बाकी लोगों के बचे रहने की उम्मीदें ज़्यादा बढ़ना, क्योंकि सबको अब इस सर्च टीम से ही उम्मीद है। इस बार एक नई टीम बनती है जिसमें नैंडो, कनेसा और एंटोनियो हैं। नैंडो वैसे भी फिजिकली बहुत स्ट्रांग है। ये तीनों यहाँ पे अपना खाना और ब्लैंकेट वगैरह लेके निकलते हैं। काफी दिन चलते रहे ये लोग और इन्होंने कई रातें पहाड़ों पे ऐसे ही गुजारी हैं। इतनी सर्दी में किसी का जिंदा रहना मुश्किल था। जरूरी ही भगवान इन्हें बचाना चाह रहे थे, इसलिए ये लोग बचे। काफी टाइम के बाद ये लोग प्लेन के टेल के पास में पहुंचते हैं और रॉय ने रेडियो को कनेक्ट करने की कोशिश करता है। रॉय एक स्टूडेंट है जिसे उसे ज्यादा जानकारी नहीं है और वो कुछ समझ नहीं पा रहा है। तभी पराडो ने रफेल को और कनेसा को कन्विंस किया कि उन्हें आगे चलते रहना चाहिए, क्योंकि अगर वो यहाँ पे रुके रहे तो वैसे भी मर जाएंगे और आगे चलते रहे तो शायद उन्हें कोई ना कोई रास्ता मिल जाएगा बाहर की दुनिया से कनेक्ट होने का। ये लोग फिर से चलना चालू कर देते हैं और दो दिन तक आगे चलते रहते हैं। महीनों का टाइम बीत चुका है इनके एक्सीडेंट से, लेकिन अभी भी इनकी उम्मीदें खत्म नहीं हुई है। इन्होंने अपने एक साथी को वापस भेज दिया है क्योंकि उसकी हालत ठीक नहीं है और पता नहीं कि वो कितना देर तक चल पाएगा। लेकिन ये दोनों अभी भी आगे चलते जा रहे थे। कई पहाड़ों पे रातें ऐसे गुजारने के बाद करीबन 12 दिन बीत चुके हैं और अब फाइनली इन्हें एक नदी दिखाई देती है, हरी घास दिखाई देती है। और दोस्तों, इसका मतलब होता है कि नदी और घास इन्हें ह्यूमन सोसाइटी में लेके जाएगी, जहाँ पे उनको हेल्प मिल जाएगी। ये लोग बहुत खुश थे और फाइनली सीन यहाँ पे चेंज होता है। हमें प्लेन के पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ सारे लोग अभी भी ठंड से कांप रहे हैं और एक साथ होके बैठे हुए हैं। तभी माहौल के सन्नाटे में इन्हें एक गड़गड़ाहट सुनाई देती है। ये गड़गड़ाहट किसी और की नहीं बल्कि हेलीकॉप्टर की थी। सब ये गड़गड़ाहट सुनने के बाद खुशी से चिल्लाने लगते हैं और प्लेन के बाहर आ जाते हैं। यहाँ तक दोस्तों 71 डेज बीत चुके हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है इन परिस्थितियों में रहने का और अपने आप को बचाने का। इन्होंने ज़िंदगी जीने के लिए सबसे लंबी लड़ाई लड़ी, जिसमें करीबन 30 लोगों की जानें भी गई और 16 लोग बच पाए। आखिरी में इन 16 लोगों का यही कहना था, शायद भगवान उनके साथ था और उन्होंने भगवान को महसूस भी किया, जिसकी वजह से वो लोग जिंदा लौट के आए हैं। दोस्तों, यहाँ पे मूवी खत्म होती है। मिलते हैं और किसी मूवी के साथ। Till then bye bye.